करनाल के सराफा बाजार हनुमान गली में एक ट्रेक्टर ट्रोली का डाला मजदूरी करने वाले व्यक्ति की च्छाती से टकरा गया जिससे 50 वर्षे सोमपाल नमक मजदूर की मौत हो गई है मृतक सोमपाल के परिजन रामपाल का कहना है कि मृतक सोमपाल ट्रेक्टर ट्रोली पर इड़ डालने का कारे करता था जब ट्रेक्टर ट्रोली खाली करके ट्रेक्टर का ड्राइवर ट्रेक्टर को मोड रहा था तो पीछे से डाला खुल गया जो सोमपाल की च्छाती से टकरा गया और ड्राइवर ने ट्रेक्टर को पीछे कर दिया जिससे वह दिवार और ट्राले के बीच में आने से बुरी तरहें जखमी हो गया और मौके पर ही उसने दम तोड़ दिया जिसके शिकायत पुलिस को दी गई है फिलहाल पुलिस ने शव को कबजे में लेकर पॉस्ट मॉर्टम रूम में रखवा दिया है और उचित कानूनी कारवाई की जा रही है परीजनों ने बताया कि मृतक शादी शुदा था जिसकी दो लड़किया भी है इस दुर्गटना से परीजनों में शोक की लहर है और परीजनों का रो रोकर बुरा हाल है परीजनों दुरा ट्रेक्टर चालक के खिलाफ कारवाई करने की मांग की जा रही है वही पुलिस का कहना है कि शव को कबजे में लेकर पोस्ट मॉर्टम के लिए भिजवा दिया गया है दोशी चालक के खिलाफ परीजनों के बयान लेकर कारवाई की जा रही है और परिजनों को न्याय दिलाया जाएगा इस रिपोर्ट करवा दिये गार्ट करने के लिए बैल इकन को प्लिक करें हमारी चैनल को लाइख शेर और सब्सक्राइब करें हैंने वाद।